अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज का वीडियो मैंने स्पेशली पेरेंट्स के लिए डिज़ाइन किया है, क्योंकि तमाम पेरेंट्स ये चाहते हैं कि उनके बच्चे कंप्यूटर पर अपनी एक्टिविटीज़ को पॉजिटिव रखें। स्पेशली एग्ज़ाम्स के दिनों में बच्चे सोशल मीडिया की बजाय अपनी स्टडी पर फोकस करें। तो इसका सलूशन हम कुछ इस तरह से निकाल सकते हैं कि हम अपने कंप्यूटर पर उन वेबसाइट्स को ब्लॉक कर दें जो कि आप चाहते हैं कि आपके बच्चे विज़िट ना करें। आइए देखते हैं कि हम अपने कंप्यूटर पर स्पेसिफिक वेबसाइट्स को किस तरह से ब्लॉक कर सकते हैं। इसके लिए हम अपने कंप्यूटर में मौजूद सी ड्राइव को ओपन करेंगे। सी ड्राइव के अंदर विंडोज़ का फोल्डर लोकेट करेंगे और इस फोल्डर को ओपन करेंगे। विंडोज़ के फोल्डर के अंदर हमें फाइंड आउट करना है सिस्टम 32 का फोल्डर। सिस्टम 32 इस फोल्डर को ओपन करेंगे और इसके अंदर ड्राइवर्स के फोल्डर को लोकेट करेंगे। ड्राइवर्स का फोल्डर हम ओपन करेंगे और इस फोल्डर के अंदर ETC का फोल्डर मौजूद होगा। इस फोल्डर को हम ओपन करेंगे। इस फोल्डर के अंदर हमें होस्ट्स के नाम से एक फ़ाइल नज़र आएगी। इस फाइल पे हम राइट क्लिक करके ओपन विद करेंगे और इस फाइल को नोटपैड में ओपन कर लेंगे। जैसे ही हम इस फाइल को नोटपैड में ओपन करते हैं तो हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस नज़र आता है। हम इसे स्क्रॉल करके फाइल के लास्ट पर ले जाएंगे। यहाँ पर हमें एक आईपी एड्रेस नज़र आ रहा है। हम इस आईपी एड्रेस को कॉपी करेंगे और इस फाइल की लास्ट लाइन में पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद हम देख रहे हैं कि आईपी एड्रेस में लास्ट डिजिट जो है वो वन था। हम क्या करेंगे, हम अपने न्यू आईपी एड्रेस में इस डिजिट को इंक्रीमेंट कर देंगे, यानी एक की बजाय मैं यहाँ पर दो लिख दूंगा और उसके बाद मैं स्पेस एंटर करके उस वेबसाइट का एड्रेस लिखूंगा जिस वेबसाइट को हम ब्लॉक करना चाहते हैं। लेट्स से हम गूगल को ब्लॉक करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर google.com लिख देंगे।
क्योंकि हम वेबसाइट्स को दो तरह से ओपन कर सकते हैं, एक तो हम ब्राउज़र में डायरेक्टली गूगल डॉट कॉम लिखते हैं तो हमारी वेबसाइट ओपन हो जाती है। दूसरा तरीका ये होता है कि हम W W W dot Google dot com लिख देते हैं। तो दोनों तरह से वेबसाइट को ओपन किया जा सकता है। तो हमें इन दोनों तरीकों को ही ब्लॉक करना पड़ेगा। तो मैं इसको कॉपी करता हूँ और दोबारा से पेस्ट करता हूँ। यहाँ पर मैं इसका आईपी एड्रेस एक और इंक्रीमेंट कर देता हूँ, दो की बजाय मैं यहाँ पर तीन कर देता हूँ और इस वेबसाइट का लिंक मैं www.google.com लिख देता हूँ। अब हमें इस फाइल को सेव करना है। जैसे ही हम इस फाइल को सेव करते हैं तो हमारे ब्राउज़र पर ये वाली वेबसाइट जिसका लिंक हमने यहाँ पर एंटर किया है ब्लॉक हो जाएगी। तो चेक करते हैं क्या वाकई ही वो फाइल ब्लॉक हुई है या नहीं, वेबसाइट ब्लॉक हुई है या नहीं। सो, हम यहाँ पर गूगल ओपन करने की कोशिश करते हैं, गूगल डॉट कॉम। सो ये वेबसाइट ब्लॉक्ड है। अब दूसरे तरीके से देखते हैं W W W dot Google dot com. So इस तरह से भी ये वेबसाइट ओपन नहीं हो रही। इसी तरह से हम डिफरेंट वेबसाइट्स को, जैसे फेसबुक को ब्लॉक करना चाहते हैं, यहाँ पर हमारे पास फेसबुक ओपन हो रहा है। तो हम चाहते हैं कि फेसबुक ब्लॉक हो जाए, तो हम यहाँ पर फेसबुक के लिए भी यही सारा प्रोसेस कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर आईपी एड्रेस को इंक्रीमेंट किया और यहाँ पर मैंने फेसबुक डॉट कॉम लिख दिया और एक बार मैं इसको डब्ल्यू डब्ल्यू से भी ब्लॉक कर देता हूँ। इस तरह से मैं इस फाइल को दोबारा से सेव करता हूँ और अब देखते हैं क्या हमारे पास फेसबुक ओपन हो रहा है या नहीं। गूगल हमारे पास ओपन नहीं हो रहा था, हम फेसबुक को भी चेक करते हैं तो यहाँ पर फेसबुक भी ब्लॉक हो चुका है। अब दोबारा देखते हैं कि इन फाइल्स को, इन वेबसाइट्स को अनब्लॉक कैसे करना है। तो हम इस सारे टेक्स्ट को रिमूव करके इस फाइल को सेव करेंगे तो हमारी ये वेबसाइट्स अनब्लॉक हो जाएंगी। यहाँ पर एक चीज़ और मेंशन करना चाहूँगा, बाज़ औक़ात इस फाइल को जब आप ओपन करते हैं और दोबारा से सेव करने की कोशिश करते हैं तो ये फ़ाइल सेव नहीं हो रही होती, क्योंकि इस फाइल के लिए एडमिन राइट्स आपके पास नहीं होते। तो उसके लिए आपको क्या करना है, या तो एडमिनिस्ट्रेटर अकाउंट से लॉगिन कर लें या फिर इस फाइल पर राइट क्लिक करें, इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाएं, सिक्योरिटी के टैब पे चले जाएं, सिक्योरिटी को एडिट करें और जिस यूज़र से आप लॉगिन हैं उस पर क्लिक करें और यहाँ पर मौजूद तमाम चेक बॉक्सेस को अलाउ करवा के ओके कर दें। इससे आप इस फाइल को एडमिन राइट्स के साथ सेव कर सकते हैं। सो, इस तरह से हम अपने कंप्यूटर पर किसी भी वेबसाइट को ब्लॉक कर सकते हैं।